Hello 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 everyone, my name is Kumar Gaurav and welcome to our channel Let's Practice Together. तो आज हमने Leetcode के weekly contest का पहला क्वेश्चन लिया है जो कि है minimum string length after removing substring. तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या बोल रहा है। क्वेश्चन बोल रहा है कि आपको एक string दिया हुआ है जिसमें कि सारे के सारे upper case English letters present है। बढ़िया। उसके बाद क्या है, आपको एक बार में एक ही ऑपरेशन करना है। हर एक ऑपरेशन में ढूंढना है कि क्या आपके string में ए बी और सी डी करके कोई भी सब string प्रेजेंट है। अगर प्रेजेंट है ना तो उसे रिमूव कर दो एंड अल्टीमेटली हमें रिटर्न करना minimum possible length of resulting string. यही है क्वेश्चन। चलिए इस क्वेश्चन को एक एग्जांपल से समझते हैं। एक बेहतरीन एग्जांपल ले लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो मैंने लिया यहाँ पे ए सी ए बी डी और बी, ये है मेरा छोटा सा string. पहला क्या काम करना है, हमें ढूंढना है कि क्या हमारे string में ए बी और सी डी करके कोई सब string प्रेजेंट है। बिल्कुल प्रेजेंट है, तो हम लोग ए बी को रिमूव करेंगे। And after removing what is the length, 4। तो क्या 4 हमारा आंसर होगा? बिल्कुल नहीं। क्यों? आफ्टर रिमूविंग ए बी हमारा जो नया string बन के आ रहा है वो आ रहा है ए सी डी बी, और अगेन we have C D जिसे हमें रिमूव करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, सी डी को भी रिमूव कर देंगे। आफ्टर रिमूविंग सी डी क्या बनेगा, हमारे पास बन के आएगा ए बी, और ए बी भी तो वैसा सब string है ना जिसे हमें रिमूव करना है, यानी कि मिनिमम लेंथ जो कि हमारा पॉसिबल होगा रिटर्न करना है वो है 0। समझ गए? अब इस क्वेश्चन को कैसे बनाओगे? सिंपल, हमें एक ट्रैवर्सल में बनाना है। आप क्या कर सकते हो, आई प्लस वन से शुरू कर सकते हो ट्रैवर्सल, चेक कर सकते हो कि क्या जो हमारा आई है वो जो कैरेक्टर है वो मेरा बी या डी है। अगर बी और डी है तो हम लोग चेक करेंगे कि आई माइनस वन में मेरे पास ए या सी तो नहीं है, क्योंकि मेरे पास दो ही कैरेक्टर दिया हुआ है सब string में, तो हम लोग दो ही कैरेक्टर के लिए चेक करेंगे, आई माइनस वन is enough. तो अगर ऐसा कोई सब string मिल जाता है हम लोग क्या करेंगे, उसको इरेज कर देंगे string से। ठीक है, तो एक ये मेथड है जिसमें आपको आंसर मिल जाएगा। लास्ट में आपको क्या करना है, string के लेंथ को रिटर्न कर देना है। और या तो फिर दूसरा बेहतरीन मेथड है आपके पास, वो है by using a data structure called stack. क्यों? सेम प्रोसेस, हम लोग क्या करेंगे, हम लोग को चेक करना है कि जब हम लोग स्टैक में पुश कर रहे हैं तो वो कैरेक्टर बी या डी तो नहीं है। अगर बी और डी है तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग चेक करेंगे, हाँ यहाँ पे कैपिटल दिया हुआ है तो मैं यहाँ पे कैपिटल ही लिख देता हूँ, इजी रहेगा, इजी टू अंडरस्टैंड। तो अगर बी और डी है तो हम लोग चेक करेंगे क्या मेरे स्टैक में पहले से प्रेजेंट है ए या फिर सी रेस्पेक्टिवली। अगर है तो हम लोग क्या करेंगे, उसको स्टैक से पॉप कर देंगे। सो फाइनली हम लोग क्या रिटर्न करेंगे, स्टैक के जो साइज है उसी को रिटर्न करेंगे। चलो इसी वाले string को एग्जांपल से समझते हैं कि हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, ए आया, ए बी और डी तो नहीं है तो हम लोग उसको क्या करेंगे, स्टैक में पुश कर देंगे। Similarly for C, similarly for E, sorry A, C और ए के लिए हम लोगों ने देख लिया। अब क्या कर रहे हैं, हम लोग के पास आ रहा है बी, तो जैसे ही बी आ रहा है हम लोग चेक करेंगे क्या स्टैक के टॉप में, स्टैक क्या करता है, लास्ट इन फर्स्ट आउट, तो हमने लास्ट जो इनपुट किया था वही हमारे टॉप में प्रेजेंट रहेगा। हम लोग चेक करेंगे क्या वो मेरा ए है, बिल्कुल है, तो हम लोग उसको क्या करेंगे, स्टैक से पॉप कर देंगे। बढ़िया। सिमिलरली फॉर डी, अगर मेरे पास डी आ रहा है तो हम लोग चेक करेंगे क्या हमारे स्टैक के टॉप में सी प्रेजेंट है, बिल्कुल प्रेजेंट है, तो उसे भी हम लोग कर देंगे पॉप। सिमिलरली हम लोग जब बी को पुश करने वाले हैं तो हम लोग चेक करेंगे क्या हमारे पास ए है, वो भी है, तो हम लोग कर देंगे उसको भी पॉप। सो अल्टीमेटली स्टैक क्या हो गया, खाली हो गया, तो हमारा string क्या हो जाएगा, स्टैक का साइज क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा 0, and that is only our minimum length.
आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो चलो फटाफट इसको कोड करते हैं। बहुत ही इजी कोड है। आप क्या करोगे, सबसे पहले एक स्टैक लोगे। स्टैक का टाइप क्या होगा, कैरेक्टर टाइप का रहेगा and let's name it anything like S T. फिर हम लोग एक लूप चलाएंगे। लूप क्या लेते हैं हम लोग, चलो ऑटो ले लेते हैं यहाँ पे। सो ऑटो नाम दे देते हैं सी अपने कैरेक्टर का, कहाँ पे, string के एक एक कैरेक्टर को उठाएगा। अब हम लोग को चेक करना है कि क्या, पहला तो चेक करो कि क्या मेरा जो है वो सी जो है वो इक्वल्स टू इक्वल्स टू किसके बराबर है, बी के बराबर है। तो हम लोग सबसे पहले बी के लिए लिखते हैं। हम लोग लिखेंगे क्या बी के बराबर है, एंड एंड हमें चेक करना है कि क्या मेरा स्टैक का जो साइज है वो ग्रेटर देन जीरो है ना, क्योंकि अगर ग्रेटर देन जीरो नहीं है तो मेरे स्टैक के टॉप में कुछ भी नहीं रहेगा, है ना। तभी हम लोग चेक करेंगे किसको, स्टैक के टॉप को चेक करेंगे। तो हम लोग बोलेंगे कि क्या अब स्टैक के टॉप में आप चेक कर लो कि ए है, तो मेरा ए भी बन के आ गया ना। हम लोग क्या करेंगे, स्टैक को पॉप कर देंगे, करेक्ट। सिमिलरली हम लोग किसके लिए चेक करेंगे, हम लोग चेक करेंगे नेक्स्ट एलिमेंट यानी कि डी और सी के लिए। तो हम लोग इस पूरे यहां से यहां तक की कंडीशन को कॉपी कर लेते हैं और इसको यहाँ पे एल्स if में डाल देते हैं। हम लोग बस यहाँ पे चेंज करेंगे क्या मेरा सी जो है वो डी के बराबर है, स्टैक का साइज अभी भी जीरो से ज़्यादा होना चाहिए और स्टैक के टॉप में सी है कि नहीं। अगर सी प्रेजेंट है तो आप क्या करोगे, सेम चीज़ हम लोग क्या करेंगे, इसको कर देंगे पॉप। तो हम लोग यहाँ पे ये ले लेते हैं और यहाँ पे कर देते हैं स्टैक को पॉप। कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक, आई होप कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अदरवाइज हम लोग क्या करेंगे, स्टैक में सिंपली हम लोग पुश कर देंगे जो भी हमारा कैरेक्टर आ रहा था सी, ठीक है, done. And after this for loop हमें रिटर्न करना है कि जो भी मेरा स्टैक का साइज है ना, आप उसको कर दो रिटर्न, एंड दैट सेट। बस यही आपके बन के आ गया। चलिए रन करते हैं और देखते हैं कि हमारा आउटपुट आ रहा है कि नहीं सही से, या फिर हम लोगों ने कोई एरर किया है। सो, हमारा केस वन केस एकदम एक्सेप्टेड है। So let's submit the code और देखते हैं कि काम कर रहा है कि नहीं। तो चलिए सबमिट करते हैं यहाँ पे and we can see it is accepted. So that's it for today guys, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तब तक के लिए good bye, stay blessed, stay safe and keep coding.